अगर आप भी अपने YouTube चैनल को दूसरे Gmail आइकाउंट पर ट्रांसफर करना चाते हैं या फिर आप अपने YouTube चैनल की Gmail आइडी को चेंज करना चाते हैं तो ये वीडियो बहुत ही जादा helpful होने वाले है आपके लिए क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको एक complete process बताऊँगा कि कैसे आप अपने YouTube चैनल की Gmail आइडी को चेंज कर सकते हैं या फिर आप अपने YouTube चैनल को दूसरी Gmail आइडी पर ट्रांसफर कर सकते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा जलू से देखिएगा तो गाइस सबसे पहले मैं आपको वो YouTube चैनल दिखा देता हूँ जिससे मैं ट्रांसफर करने वाला हूँ दूसरी Gmail आइडी पर तो अभी मैं जैसे YouTube चैनल है जिससे मैं ट्रांसफर करने वाला हूँ दूसरे Gmail आइडी पर अभी आप देख सकते हैं यह जो YouTube channel है वो मेरी एक दूसरी email ID पर है अभी आप देख सकते हैं इस पर और भी channels है तो मैं इस channel को transfer करने वाला हूँ दूसरी email ID पर तो अभी मैं दूसरी email ID को भी आपको open करके दिया देता हूँ कि उस पर अभी इस channel का कोई भी access नहीं है तो guys मैंने अपनी दूसरी email ID का YouTube studio open कर लिया है अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि इस email ID पर अभी उस channel का कोई भी access नहीं है आप देख सकते हैं यहाँ पर जो main channel है मेरा technical end की वो शो हो रहा है और इसके लाबा मेरा नाम सो हो रहा है तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे उस YouTube channel को इस Gmail ID पर transfer कर सकते हैं बहुती आसानी से उसके लिए मुझे सबसे पहले जिस YouTube channel को transfer करना चाहते है उसके YouTube studio पो open करना पड़ेगा उसके बाद simply नीचे आपको settings का icon मिल जाता है इस पर एक बार क्लिक करिए उसके बाद simply आपको channels पर क्लिक करना है उसके बाद आपको यहाँ पर एक option मिल जाता है advanced settings simply आपको इस पर एक बार क्लिक करना है click करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे option मिल जाता है manage YouTube account जैसे यह manage YouTube account पर आप click कर देते हैं तो new page है वो यहाँ पर open हो जाता है जैसे यहाँ नीचे scroll करते हैं आपको यहाँ पर एक option मिल जाता है add or remove manager simply आपको यहाँ पर एक बार click करना होता है क्लिक करने के बाद आपके पास यह options open हो जाते हैं यहाँ पे आपको एक option मिल जाएगा manage permissions simply आपको इसी पे एक बाद क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको अपनी Gmail ID का यहाँ पे password डालना पड़ता है जिस भी Gmail ID पर आपको यूटूब चैनल है उसका आपको यहाँ पे password डिंटर करना है जैसे ही आप password डिंटर करने के बाद sign in कर लेते हैं उसके बाद दवारा से आपको क्लिक करना है manage permissions पे आपके बाद यह options open हो जाते हैं साइड में आप देखेंगे यहाँ पे आपको एक icon दिखता है यहाँ पे लिखा हुआ भी है invite new users सिंप्ली आपको यही पे एक बाद क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे उस email ID को इंटर करना है तो हमें पूरी ownership ही टांस पर करनी है तो मैं सिंप्ली यहाँ पे ओनर पे चूज करता हूँ और सिंप्ली एक बाद invite पे क्लिक कर देता हूँ तो आप नीचे देख सकते हैं कि invitation है वो send हो चुका है तो मुझे अभी उस Gmail ID के Gmail को ओपन करना है एक बार क्लिक करना है उसके बाद अगें यह option आपके पास open होता है सिंप्ली आप एक बार accept पे क्लिक कीजिए तो गाइस ownership एक बार आप देख सकते हैं इस Gmail ID पर भी इस YouTube चैनल का access है वो आ चुका है अभी मैं YouTube Studio में जाके आपको दिखाता हूँ इस YouTube चैनल की जो ownership है वो यहाँ पर शो कर रही है या फिर नहीं कर रही है तो सबसे पहले मैं इसे refresh करता हूँ एक बार तभी शो करेगा बेसिकली तो जैसी मैंने refresh किया है उसके बाद आप जैसी इस icon पर क्लिक करते हैं उसके बाद switch account पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर पहले सिर्फ दो account शो कर रहे थे जो वीडियो की शाटिंग में ने आपको दिखाया था अभी आप देख सकते है power of music YouTube channel है उसका भी access यहाँ पर मिल चुका है मुझे चैनल पर क्लिक करना है अगेन आपको यहाँ पर advanced settings में जाना है सबसे नीचे जैसी आप स्क्रोल करते हैं आपको यहाँ पर manage YouTube account आपको शो हो जाता है तो simply आप इस पर यह बार क्लिक करने के बाद जैसे आप नीचे स्क्रोल करेंगे आपको यहाँ पर option मिल जाएगा add और remove manager simply आप इस पर यह बार क्लिक कर दीजिए यहाँ पर आपको एक option मिल जाता है manage permissions simply आपको इस पर क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करते हैं आपके पास यह options open हो जाते हैं अभी आप देख सकते हैं पराणी वाले जो Gmail ID वो यहाँ पर show कर रहे है primary owner और अभी हमने जो add की है Gmail ID वो आप इस सिर्फ owner show कर रहे हैं तो जैसे आप इस drop down पे क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं आप आपको तीन option दिखने लगते हैं primary owner, owner and manager तो अगर आप इस channel को transfer करना चाते हैं इस Gmail ID पे तो आपको इसे primary owner बनाना होगा जब यह primary owner बन जाएगा तो आप उस प्रानी वाले Gmail ID को remove भी कर सकते हैं तो primary owner पर जैसे आप क्लिक करते हैं उसके बाद आपको option दो जाता है transfer का जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो नीचे एक notification आता है कि आपने जिस Gmail ID पर इसकी ownership accept की है after 7 days ही आप इसे primary owner बना सकते हैं तो guys आप 7 दिन का इंतिजार करें साथ दिन के इंतिजार करने के बाद आप इसे जब primary owner यहां से select करने के बाद जब आप इसे बना देंगे उसके बाद आपकी पुरानी वाली Gmail ID है उसे यहाँ पर ऐसा जिक्रोश का icon बनके आने लगया फिर फिर वहां से आप इसे remove भी कर सकते हैं तो guys यही एक complete process है जिससे आप अपने YouTube चैनल को दूसरी Gmail ID पर भी transfer कर सकते हैं या फिर आप अपने YouTube चैनल की Gmail ID को change भी कर सकते हैं I hope आपके लिए वीडियो काफी ज्यादा helpful रहा होगा अगर अच्छा लगया तो आप इसे like करिए अगर आपको कोई भी प्रब्लम आ रहे है अपने YouTube चैनल को दूसरी Gmail ID पर transfer करने में तो आप नीचे comment करके मुझे बता सकते हैं next video आपको उस topic पर मिल जाएगा and आपके comment पर reply करने का मैं जल्दी से जल्दी try करूँगा and guys अगर आप पहली बात देख रहे हैं तो आप चैनल आप आप